डियेवी स्कूल थर्मल के अनमोल निखिल और सोरब ने ग्लोबल हैपी कोड संस्था द्वारा रूस में आयोजित की गई परत्योगिता में करमशह 78 किलो भार फाइट में रजत, 60 किलो भार फाइट में रजत और 63 किलो भार फाइट में कांसे पदक जीत कर हरियाना वडियेवी स्कूल थर्मल का नाम रोशन किया वहीं खिलाडियों के कोच कवर धिमान को भी बेस्ट कोच की उपाधी से समानित किया गया पदक जितकर स्कूल पहुँचने पर DAV स्कूल द्वारा तीनों विजेताओं का भवे स्वागत किया गया कोच कवर धिमान ने बताया कि रूस में European Open परतियोगिता हुई थी परतियोगिता में 20 देशों की टीमों ने भाग लिया था भारत की और से 11 स्कूलों की टीम में पहुची थी हर्याना की और से 6 बच्चों ने हिस्सा लिया था जिन में से 3 बच्चे DAV थर्मल के थे जिन्होंने दो इवेंट में परतियोगिता में तीनों बच्चों ने डेमो दिखा कर दो रजत तता एक कांसे मैडल जीत कर स्कूल का नाम रोशन किया जी मैं अन्मोल गाउनारा से हूँ जो कि मैं डीवेंट क्लास में डीवी थर्मल स्कूल में पढ़ता हूँ पानीपत और मेरा सुरूश एटाय कॉंडो के में में रूची रही है जो कि मैंने 10th क्लास से स्ट किया हूँ द कर दो दिन बर देनम मुझेश में वो बठते रही रही हूँ मेरी दूर्ची और मैं पिछे अपरायल में मुलेशा से भी जीत कर जीत के और अपने पिटा जी और अपने प्रिता जीओं और अपनी पीचरों की उस म्से से मैं अब koska यह सिल्जह मेडल जीत कर ज के और अपने देश को सम्मानित को वास को एम क्या आपका अगे आने में मेरा एम एसिन गेम्स की तरफ रहेगा जाद हतर जो कि अभी गई है जो कि चार साल बात आएंगे इसलिए मैं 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 मैंनिक चाहरे हूँ पहले तो ताय कमांडो में इसके बाद जुड़ों है लेकिन आप यह बख्शिंग में अगड़मी में तोलस परस्ट उपास हो जाएगे ना यहां से फिर यह तो इसको पिलवे अस्टेलिया जो भी तिन नोब चे इस मारस के बटके मेरे से बात होई थी तो लो पापा महरे को यह अस्टेलिया चोड़ों है अगड़मी में पढ़ाई अब अब तेन बच्चों ने इंटरनेशनल कॉंपटिशन के लिए पाटिसिपेट किया बच्चे मेरे तीन गए थे और मेडल छे लेका आए है यह DAV Thermal के लिए बहुत गर्व की बात है इसका पूरा श्रे में इन बच्चों की महनत को इनकी कोच की ट्रेनिंग को और इनके पारेट्स को देना चाहूँ है DAV Thermal अपने हर बच्चे को आगे बढ़ने के लिए प्लैट्फॉर्म देता है यह बच्चों की महनत है जो इनको स्टेट नेशनल और इंटरनेशनल तक लेकर गई है मेरा आशिरवात मेरे इन तीनों बच्चों के लिए आगे बढ़े अपने माता-पिता और देश का नाम रौशन करते रहें इन में से कुछ बच्चे इस साल क्लास 12 पास आउट हो जाएंगे जिन्दगी में जहां भी जाएं लेकिन इनके पैर हमेशा जमीन पर हो ग्राउंडेड हो अपने माता-पिता का नाम रौशन करें